मैं बस यह जानना चाहता हूँ आपको सर्जिकालिस्टाइक एरिस्टाइक से खुशी हुई कि नहीं हुई आप आपको सवाल न आप अप एक त्रीक स्टाइक और कोड करने की कोशिश कर रहे हैं वह है जितना अचे बारति अवे जितना ना दर्मद्ध ललि प्रति ना ज्चाइब बहरति हैं उतना ही आप भारति भारति कपूर भीबारती हैं मैं आपको अपना भाई मानता हूं मैं पूछ रहा हूं मुझे सर्चकल इस्टाइक से मेरे कलेजों को बड़ी ठंडक मिली बहुत खुश हुई उतना खुश मैं अपने जीवन में कभी नहीं हुआ आपको हुई कि नहीं मैं बस यह जाना चाहता हूं देखिए अगर भारती होने थे किनाते अगर आपको बहुत खुशी हुई तो पिर आप हमसे यह सवाल कैसे पूछ सकते हैं कि हमें खुशी हुई तो बतादीजी ना अच्छा चलिए प्रदीबंडारी आपको खुशी हुई राकेश भाई राकेश भाई हम कश्मीरी हिंदू को नरसनार कश्मीरी के अंदर इसलिए हुआ क्यूंकि हम तेरंगा च्छाती पे लेके गुंटे थे वादी के एक कोने से दूसरे कोने तक है और हम हिंदू है सनातनी है इसका में गर्व है बारत की तरह से जो भी दादियों को मुट की गाट उतार रहा है यह हमारे लिए गर्व की बात है अजय वरमा आपको खुश हुए कि नहीं एक लाइन बोल दीजिए फिर आपको मैं आपको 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 आपसे मैं अलग सब्सक्राइब नहीं कि नहीं अरे रुकिए ना गोर्व कपूर प्लीज प्लीज सर प्लीज प्लीज रुख जाइए अजय वरमा जी बड़ी अच्छी बात है भारत के ऊपर कोई आतंकी अमला करेगा भारत यह साना जवाब दोगी तो सीना 56 का हो जाएगा बहुत खुशी होगी बिलकुशी बात अब ठीक है अब ठीक है अब आपने गरों का पू आप अपनी भावना ही बेक्त नहीं कर पा रहे हैं देखिए आप जो चाते हैं आप मिरसे पूछना मैं बाजपा की तरह नहीं हूँ कि अपना वोड़ बैंक कि लिए बोलूँगा अरे मैं इंदोस्तान का जमु कुश्मिर का ना जारो वाइगा जारो वाइगा आपके कोई सारे एक्शन लिये हैं जब उनकी सरकार्थी पाकिस्तान के दो टुक्डे कर दिये मैं नहीं था मैं नहीं पैदा हुआ था लेकिन जब मैं जब मुझे समझ हुई हुई और पता चला कि हिंदोस्तान ने तब क्या किया था मैं जितनी बार सुचता हूं मेरे रोंग्ते मैं तो सिर्फ उचा कि आपको खुशी हुई की नहीं हुई मैंने कहा कि आपने अप्यक्शन किया अब मैं इस पर कहावत बोल दूंगा तो आपको दिक्कत हो जाएगी चलिए अजय बर्मा जी अब आपके पास आ रहा हूं थोड़ा समय देर से आ रहा हूं माफियोस के लि मैं पार्टी अपने अपने लोगों के विचार है रास्ट भक्त राके इस पांडे जी हम अपनी पार्टी की लोजी कर सकते हैं पाकिस्तन में Bet Pack PhD नहीं हो आप भी नहीं है और प्रिदी बंडारी भी नहीं है संबैदान एक पत पर सत्पाल मली गवर्नर थे दो-दो स्टेटों के गवर्नर रहे जब वो गवर्नर जब संका जाहिर करते हैं और कहते हैं कि बीजेपी चुनाब जीतने के लिए किसी इस तर तक जा सकती है जब पुलवामा वाला मामला हुआ था और उस पर सवाल उठाए गए थे तो अब यह पाकिस्तान का यह सही होग है बीजेपी का यह प्रियोग है कि चुनाब के समय क्यों ऐसे प्रोग्राम और ऐसे बियान आते हैं जैसे जब लोकसवा का चुनाब था अब जबू कश्मीर में चुनाब है तो पाकिस्तान की रक्षा मंतरी की जो बासा आप कह रहे हैं कि कॉंग्रेस से और नेशनल कॉंफरेंस से मिलती है मैं एक रहसो अधगोटन करना चाहता हूँ आपके इस चैनल पर मैंने और भी पहले भी कहा था कि यह भाजपा की ITCL और भाजपा की सोची समझ रणनीती है चुकि जब बिन बुलाए विर्यानी खाने तो हमारे कॉंग्रेस के प्रधान मंतरी गई नहीं थे रैट कार्पेट लेने भी माननी है मोधी साप गए थे बिन बुलाए भी गए थे बदाई देने भी गए थे तो जब यह वहाँ बिन बुलाए जाते हैं तो इ प्रधियान बाजी करा देते हैं और उसका आरोप कॉंग्रेस पर और पार्टियों पर सारे भी पक्षपे लगा देते हैं चुकि सिर्फ यही राष्ट वक्त हैं और सारे के सतर परसेंट लोग देज दुरूई हैं अब भी आप भी राष्ट वक्त हैं लेकिन आपने एक न प्रधिब जी भाई हैं हमारे देखिए प्रधिब जी अभी कह रहे थे मैं प्रधिब भंडार जी से पूछना चाहता हूं आज तक वो कानवाई में रडी एक्स कहां से 300 से 500 किलो वो नहीं आप बता पाए वो ڈएसपी सरदार जी थे उनके वारे में क्या करा उनको क्यार मौत की फासी दी नहीं दी पुलवा मागे परिवारों को आज तक आपने जिन जो शेनिक शहीद हुए थे उनको जो चीजें गई थी वो नहीं दी गई वो कार कानवाई में कहां से आ गई एर लिफ्टिंग की इजाज़त क्यों नहीं दी क्यों कार से लिगी ये सबाल तो ठीक है ठीक है ये ये सवाल लेकिन आपने एक बार कही या जवर्माजी उस पर मैं जवाब चाहूँगा प्रदी बंडारी खौजा आसिफ को आपने बीजे पी की सदस्टा दिला दिये बीजे पी आइटी सेल में रख लिया है क्या देखिए अजय भाई पहला तो जूट ये बोल रहे है पुलबामा के सभी शहीदों को पूरी तरीके से सम्मान पूर्वक सब हर चीज दी गई है जाके पूछिए आदमी को ऑफिशल इसमें स्टेट्मेंट भी है अजय भाई नैशनल सेक्यारिटी में राजनीती मत करिए उसके बाद मुझे बताईए दोधर चौबिस के पहले भी जाके बोलते है कि पाकिस्तान आटम बॉम डाल देगा इंदोस्तान के अंदर राहूल गांदी मिले इलान उमर से मुझे बताईए अभी यूएस की विजिट में इलान उमर कौन है पाकिस्तानी सेना द्वारा फं तो हम तो नहीं कहें ये लोग है मुझे बताईए अगर इनको खौजा आपसे के स्टेट्मेंट से डिस्टरी तो डाल दीजिए कि आर्टिकल 370 अगर ये रहेंगे तो आर्टिकल 370 रिवोक नहीं होगा इनकी डिक्कत यही है कि ये पाकिस्तान के फ्रॉक्सी बने हुए है ये चाहते हैं सेपरिटिस राजमीटी जो है वैली के अंदर आगे बड़े जिससे की इनकी जो वोडबांक राजमीटी आगे जवाब जवाब जैवे प्रॉकर दीजिये बिलकुल दीजए वाई बीच मैं नहीं बोला था प्रदीब जी आपके पाकिस्तान के द्वारा तेक टीबी पर वैट के जूट मत बोली आपको एक्सपोच कर रहा हूं में कि पाकिस्त के आर्मी द्वारा फंडिंग वह सबूत है आपके पास कोई या फंडिंग का कोई अगर वह हो तो आप प्रदीब जी दिखा दी और रिपोर्टेट दिखा रहा है दिखा हुआ लिए निगाल रहा हुआ थीक है पहले एक चीड तो दिखा ले दिखा लेसे लिए घ्याल वहीं है पाकिस्तान की आप से क्या गलवईया है और सुन लिए ना ये ना दिखाईए भाई स्क्रीन में दो लोगों को रखिया जाजी और रुक जाए रुक जाए अरे भाईया निकाल दिया ये लिए ये दीजे अगस 18 2023 युएस कॉंग्रेस उमें इलान उमर्स कांट्रोवर्शल व 22 वास पाकिस्तानी गवर्मेंट ये देखिया ये देखिया राकेज जी मैं आपको बेज़ देता हूं आपको मैं सिवक वाट्साफ करनेता हो गए आपको जरूर इसको दिखाईएगा ये नहीं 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 मेरे साथ सच्छों पे नहीं आप बहूत मसबूत हुए करना अर्य ये इसक्लोजर पाकिसतानी सरकार ने करा तारा से लिए अगे पर लेता हूं अजय जी अजय आजिए लली तंबरदार इन्तजार कर रहे हैं लली तंबरदार जी था दूसरी तु दूसरी सुन लीजिए बस मेरा तीस सेकंड नहीं हुए अच्छा चलिए तीस सेकंड और लेजिए और तीस सेकंड लेजिए जो बाइडन को एक चिट्थी लिग दीजिए या बोदी जी से आपको पाल्टी की सांसर जुड़ी हुई है और पंटिंग वो भी लो मैं दे रहा हूं मैं आपको बेज़ देता हूं इंडियन एंबसी को दिखाओ दरा जन्ता को आपका जूट एक्सपोज होगा ये भी आपको दे देता हूं बोभी मैं दे देता हूं इसकी ताइमस ना हुए भी रिपोर्ट किया था आगस्ट दो अजार बाइस के अंदर पाकिस्तान सरकार ने डिस्क्लोजर किया था कि इलान उमर की जो विज